हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे Bihar और यूपीएसआई के लिए मॉक टेस्ट का सेट नंबर 11। अगर आपने बाकी के सेट्स को नहीं देखा तो प्लेलिस्ट जाकर के चेक कर सकते हैं। और ये हम लोग वीडियो में रोज़ाना बात करते हैं 50 एमसीक्यू के बारे में, जो कि बिल्कुल एग्जाम्स ओरिएंटेड सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए और बताइए कितना स्कोर आप कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहेगा। देखिए, कल के होमवर्क में दे रहा हूँ पॉलिटी में प्रमुख अनुच्छेद, साथ ही साथ केमिस्ट्री में मैं आपको दे रहा हूँ धातु और उनके अयस्क को काफ़ी काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, और टॉपिक वाइज में कांग्रेस के जो भी महत्वपूर्ण अधिवेशन हुआ था उनको हम लोग देखेंगे। ठीक है, करंट अफेयर्स में क्या है, जनवरी 2021 को एक बार फिर से रिवाइज करेंगे, और साथ ही साथ अब तो हमारा वीडियो भी अवेलेबल हो चुका है, तो यहाँ से हमारे वीडियो को भी देखकर आप रिवाइज कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है। बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए घोड़ा। ठीक है, घोड़ा करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक एज कहा जाता है? बताइए किसको चालकोलिथिक एज के नाम से भी जाना जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, ताम्रपाषाण जो युग था इसको चालकोलिथिक एज के नाम से भी जाना गया। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित नियुक्तियों में से कौन सी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जाती है? किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जाती है? ऑप्शन बी, यानी लोकसभा जो अध्यक्ष होते हैं ये अपने प्रथम बैठक के दौरान ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष को चुन लेते हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जाती है। फोर्थ है, निम्नलिखित में से क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? प्रकाश संश्लेषण में बताइए कि निम्नलिखित में से कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। Option A will be correct answer, chloroplast. Next question कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे पश्चिमी देशों के लोग साइक्लोनिक मॉन्क ऑफ इंडिया कहकर पुकारते थे? साइक्लोनिक मॉन्क ऑफ इंडिया कहकर पुकारते थे किसे? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा? साइक्लोनिक मॉन्क ऑफ इंडिया कहकर के पुकारा जाता था स्वामी विवेकानंद को। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? नरेंद्र दत्त। ठीक है, नरेंद्र दत्त, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन कह रहा है कि पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? तो कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, उतना ही रहेगा। सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है। कोबाल्ट ऑक्साइड जो है वो कौन सा रंग प्रदान करता है कांच को? तो गहरा नीला रंग प्रदान करता है। D will be correct answer. Next one देखिए, भूमध्य रेखा पर गुरुत्वाकर्षण यानी कि जो स्मॉल जी होता है, गुरुत्वाकर्षण त्वरण जिसको कहते हैं, त्वरण का मूल्य क्या होगा?
भूमध्य रेखा पर। भूमध्य रेखा कह सकते हैं या फिर विषुवत रेखा कह सकते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ध्रुवों पर त्वरण से कम होगा। ध्रुवों पर का जो भी त्वरण होगा उससे कम होगा। और मैंने आपको इसके बारे में एक चीज़ बताया था, अध कवि आप याद रखोगे तो आसानी से याद रख पाओगे। देखिए कैसे, अधिक जो होता है वो ध्रुव पर होता है, कम जो होता है वो विषुवत रेखा पे होता है, यानी कि ध्रुवों पर त्वरण से कम होगा जहाँ पे भूमध्य रेखा पर। ठीक है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन देखिए, अठारह सौ बयासी में ब्रिटिश सरकार द्वारा हंटर कमीशन की नियुक्ति किसकी जांच के लिए की गई थी? हंटर कमीशन की जो बैठक की गई थी, नियुक्ति की थी अठारह सौ बयासी में, ये कह सकते हैं शिक्षा के प्रगति के लिए। ठीक है, और इसका जो भी जांच करना था किसके बारे में, तो प्राथमिक शिक्षा पर विशेष जोर दिया गया था इसमें। नेक्स्ट वन है कि विश्व व्यापार संगठन, जिसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, डब्ल्यू टी ओ, इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे सही होगा। तो देखिए यहाँ पे दोनों पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो पहला पॉइंट हम क्या रखते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बनाए गए गैट के स्थान पर लाने की की गई थी। यानी बिल्कुल सही है कि पहले गैट था जिसका नाम हम लोग बदल करके डब्ल्यू टी ओ उन्नीस सौ पंचानवे एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था, बिल्कुल सही है। और सेकंड पॉइंट कह रहा है कि इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में, ये पॉइंट गलत है क्योंकि इसका मुख्यालय जिनेवा में पड़ता है, आपको ये पता होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर केवल और केवल एक को टिक करेंगे, केवल एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य काल में मुद्रा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही कथन चुनें। तो देखिए पहला पॉइंट क्या कह रहा है, मुद्रा के निर्गमन का अधिकार लक्षणाध्यक्ष नामक अधिकारी को था, बिल्कुल सही है। मौर्य काल में सर्वाधिक लोकप्रिय जो मुद्रा थी वो थी चांदी की मुद्रा, ये भी बिल्कुल सही है। और हम आगे पढ़ सकते हैं कि अस्थि तथा नकली सिक्कों की जांच के लिए रूपदर्शक नामक अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि तीनों के तीनों पॉइंट्स यहाँ पे सही होने की वजह से ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उन्नीस सौ पाँच में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था, किसके द्वारा? तो हम ये कह सकते हैं अभिनव भारत संगठित किया गया था, सॉरी किसके द्वारा नहीं, कहाँ पे किया गया था, तो महाराष्ट्र में किया गया था। Option D will be correct answer. और इससे संबंधित कुछ पॉइंट्स है जो एग्जाम्स में डायरेक्ट देखने को मिलता है, जैसे देखिए कि अभिनव भारत को किसने संगठित किया था, तो वी डी सावरकर यानी कि विनायक दामोदर सावरकर द्वारा अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जो स्थापित मित्र मेला था, इसी को उन्नीस सौ चार में एक गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित कर दिया गया था। और अभिनव भारत की जो भी शाखाएं थी वो महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक और महाराष्ट्र सॉरी मध्य प्रदेश में भी थी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था?
भारत में किसने स्वर्ण जो सिक्के थे इसका प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन ए, विम कडफिसेस। देखिए हम यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हैं कि कुषाण वंशी एक विम कडफिसेस जो कि एक कनिष्क प्रथम का पिता था, भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित रूप में उपयोग किया था। उसकी पहचान भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राओं को चलाने के शासक के रूप में भी था। जबकि हम कह सकते हैं कि किजुल जो कडफिसेस था इसने तांबे के सिक्के प्रचलन कराए थे। तो ये दोनों पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। कुजुल कडफिसेस जो था उसने तांबे के सिक्के चलाए थे, जबकि विम कडफिसेस ने भारत में स्वर्ण मुद्रा चलाए थे। बंकिम चंद्र चटर्जी की प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथनात्मक जो है आधारित है किस पर? तो ये आधारित है सन्यासी विद्रोह पर। डी यहाँ पे करेक्ट है, सन्यासी विद्रोह। नेक्स्ट वन की निम्नलिखित भारतीय नदियों में से कौन एसेंचुरी बनाती है? देखिए फ्रेंड्स, एसेंचुरी और एक होता है डेल्टा। जो नदियाँ पश्चिम के सॉरी पूरब की दिशा में बहती हैं, जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, वो क्या करती हैं, वो डेल्टा का निर्माण करती है। जो भी जो भी नदियाँ अरब सागर में गिरती है वो एसेंचुरी का निर्माण करती है। ठीक है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि तापी आप जो देख रहे हैं बिल्कुल करेक्ट होगा, तापी नदी एसेंचुरी का निर्माण करती है। पढ़ सकते हैं कि भारतीय नदियों में अरब सागर में गिरने वाली नर्मदा, तापी और माही एसेंचुरी का निर्माण करती है। बाकी जो अन्य नदी आप यहाँ पे देख रहे हैं वो सभी के सभी डेल्टा का निर्माण करती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा केरल। ठीक है, केरल में होता है। पढ़ सकते हैं कि भारत में के, भारत में केरल में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है, करीब जून में ही एक जून तक मानसून केरल में पहुंच जाता है। नेक्स्ट वन, नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल शासक कौन था? नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल बादशाह कौन था? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। तो देखिए नादिर शाह के आक्रमण के समय हम कह सकते हैं मुगल बादशाह मोहम्मद शाह था। C will be correct answer. 24 फरवरी सत्रह सौ उनचालीस में करनाल में मोहम्मद शाह और नादिर शाह के बीच युद्ध हुआ था। नादिर शाह ने दिल्ली से अपने साथ मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा भी ले गया था। इसको हम लोग ईरान के नेपोलियन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट वन, बायोगैस में मुख्यतः होती है। बायोगैस में मुख्यतः होती है, तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है बायोगैस में कह सकते हैं हाइड्रोजन एवं मीथेन। नेक्स्ट वन है कि रेफ्रिजरेटर के में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान क्या है? खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए तापमान क्या होना चाहिए? तो चार डिग्री सेल्सियस बिल्कुल सही आंसर होगा, फोर डिग्री सेल्सियस। भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? देखिए एग्जाम्स में भारतीय संघ ना लिख करके हो सकता है इंडियन एसोसिएशन लिख दे, तो इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो करेक्ट आंसर होगा Surendra Nath Banerjee, D will be correct answer. Ilbert bill विवाद किस वायसराय के कार्यकाल में उभरा था? इल्बर्ट बिल विवाद, तो राइट आंसर यहाँ पे होगा लॉर्ड रिपन। ठीक है, लॉर्ड रिपन हम यहाँ पे ए को टिक करेंगे। और इससे जुड़ी जो पॉइंट्स हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं, देखिए क्या इस बिल के द्वारा क्या हुआ था कि भारतीय न्यायाधीशों को उन मामलों की सुनवाई करने का भी अधिकार प्रदान किया गया था जिसमें यूरोपीय नागरिक भी शामिल होते थे। और इससे पहले ऐसा नहीं होता था, क्योंकि इससे पहले यूरोपीय व्यक्तियों से संबंधित मामलों की सुनवाई केवल यूरोपीय न्यायाधीश ही करते थे। और यही कारण था कि संपूर्ण यूरोपीय समुदाय ने इस बिल के विरोध में आंदोलन शुरू कर दिया और इसे ही कहा गया था इल्बर्ट बिल विवाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन है? A nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सुरेंद्र नाथ बैनर्जी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा, सुरेंद्र नाथ बैनर्जी। नेक्स्ट वन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पे किसके बारे में? दादा भाई नौरोजी के संबंध में तीन पॉइंट्स लिखे गए, बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे सही होगा। तो दादा भाई नौरोजी के बारे में बात किया है कि तीन बार वो जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। Poverty and un British rule in India नामक पुस्तक की रचना इन्होंने की थी, जो कि इनकी काफ़ी फेमस बुक थी। ठीक है, अफवाह का सिद्धांत इसी में दिया गया था, ये आपको पता होगा। और नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की अगर हम बात करें तो ये पॉइंट्स गलत है, क्योंकि ये दादा भाई नौरोजी के साथ संबंधित नहीं है। देखिए, नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस को कभी-कभी इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जाना जाता है। इसके संस्थापक अगर हम बात करें तो वो हम कह सकते हैं एम जी रनाडे और रघुनाथ राव, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड ही केवल सही है, इस वजह से ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का पहला आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंध केंद्र किस जगह स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो हम ये कह सकते हैं इस प्रश्न का सही आंसर हमारा होगा Chennai, C will be correct answer. Next question कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में भी काम किया है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। और वो थे कह सकते हैं जस्टिस एम हिदायतुल्ला, यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन है कि कथन ए, खतरे का सिग्नल लाल रंग बनाया जाता है और कारण है इसकी लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, यही सही उत्तर का आपको चयन करना है, बताइए। तो देखिए, अगर पहला पॉइंट अगर हम कथन को पढ़ें तो खतरे के सिग्नल के रूप में लाल रंग बिल्कुल सही है और इसका कारण हम अगर बात करें कि क्यों बनाया जाता है तो लाल रंग का जो प्रकीर्णन होता है, प्रकीर्णन का मतलब हम कह सकते हैं जो कि छितराना, ठीक है, सिंपल सी भाषा में समझे तो छितराना और इंग्लिश में इसको स्कैटरिंग कहते हैं। तो लाल रंग जो है वो बहुत ही कम प्रकीर्णित होता है, इस वजह से इसका हम लोग प्रयोग जो कि खतरे के सिग्नल में करते हैं। तो कह सकते हैं कि अगर प्रकीर्णन कम है तो तरंगदैर्घ्य काफ़ी होगा। तरंगदैर्घ्य का मतलब कि बहुत ज़्यादा दूर तक हम इसको देख सकते हैं, ठीक है, वेवलेंथ। तो कह सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल सही है, यानी कि कथन का कारण यहाँ पे बिल्कुल सही स्पष्टीकरण है। तो ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही व्याख्या भी है, इस वजह से ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन देखिए, अगला पॉइंट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? दूध में क्या मौजूद होता है जिसकी वजह से मिठास आ जाती है? तो दूध में मौजूद लैक्टोज कह सकते हैं, इसकी वजह से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है। मनुस्मृति का संबंध किससे है? मनुस्मृति कानून से संबंधित है, कानून से संबंधित पुस्तक है। विशेष आर्थिक क्षेत्र जिसको हम लोग सेज के नाम से जानते हैं, S E Z special economic zone, अधिनियम जो कब पारित किया गया था? ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पारित पूछा जा रहा है। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा? मई 2005 में पारित किया गया था। लेकिन अगर बात करें कि इसको लागू कब किया गया था, पढ़ सकते हैं कि अधिनियम 2005 में पारित किया गया जिसे 10 फरवरी 2006 को लागू किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की इरडा नियमन करती है। बताइए कि इरडा जो है वो नियमन करती है। इस प्रश्न का सही आंसर हमारा होगा ऑप्शन बी को टिक करेंगे, बीमा कंपनियों को। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए रोजाना इसी तरह के एक मॉक टेस्ट देने के लिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इरडा का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी होता है इसका फुल फॉर्म, और इसका गठन 19 अप्रैल 2000 को किया गया था, ये ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि मक्की की खेती की जा सकती है। बताइए कि मक्के की जो खेती है वो की जा सकती है किस फसल के मौसम में? तो मक्का जो आता है वो किस फसल के अंतर्गत? खरीफ फसल के अंतर्गत, यानी कि खरीफ के मौसम में ऑप्शन ए करेक्ट होगा। खरीफ से संबंधित हम लोगों ने दो पॉइंट्स और भी देखा था, आपको पता होगा, क्योंकि इसकी जो आ, कह सकते हैं बुआई कब की जाती है? खरीफ फसल की बुआई जून जुलाई में की जाती है और इसकी कटाई नवंबर दिसंबर में की जाती है। इसके अंतर्गत गन्ना, धान, बाजरा, कपास ये सभी के सभी आते हैं। आम का बीज रहित प्रजाति कौन सा है? आम का बीज रहित प्रजाति का नाम क्या है? इसको हाल ही में वैज्ञानिकों के द्वारा खोजा गया था। तो आम की बीज रहित प्रजाति का नाम है सिंधु। ठीक है, D will be correct answer, Sindhu. Next देखिए, हत्या और मानव वध में अंतर से संबंधित वाद कौन सा है? हत्या और मानववाद, मानव वध से संबंधित जो अंतर है ये किस वाद से संबंधित है? तो रेग बनाम गोविंदा, यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बागुरुम्बा लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस जनजाति से संबंधित है? बागुरुम्बा लोक नृत्य, तो बागुरुम्बा लोक नृत्य का संबंध हो जाता है बोडो जनजाति से। डी करेक्ट होगा, बोडो जनजाति। जमुनापरी किसकी प्रसिद्ध नस्ल है? ये बहुत बार पूछा गया, जमुनापरी जो कि बहुत बार पूछा जाता है। जमुनापरी किसकी प्रसिद्ध नस्ल है? बकरी की प्रसिद्ध नस्ल हो जाती है। डी यहाँ पे करेक्ट होगा। पंडित भीमसेन जोशी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो चार पॉइंट्स दिए गए, पढ़िए और बताइए कि कौन सा यहाँ पे विकल्प बिल्कुल सही होगा। तो देखिए ये शास्त्रीय संगीत से संबंधित है, बिल्कुल सही है, और वो अपने ख्याल गीतों के लिए प्रसिद्ध है और उन्हें 2001 में भारत रत्न से नवाजा गया था। ये पॉइंट्स गलत है क्योंकि पंडित भीमसेन जोशी को 2008 में दिया गया था भारत रत्न और इनका संबंध कर्नाटक से, बिल्कुल सही। यहाँ पे ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे जो कि ये गलत है। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि ऑटोक्रेसी का संबंध क्या है?
ऑटोक्रेसी का जो संबंध है वो क्या है, इसका अर्थ क्या होता है? ऑटोक्रेसी का अर्थ हम कह सकते हैं कि किसी एक व्यक्ति के द्वारा पूर्ण शासन करना, उसी को कहते हैं ऑटोक्रेसी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं काबुलियत की व्यवस्था प्रारंभ की थी? पट्टा और काबुलियत की व्यवस्था स्टार्ट करी गई थी किसके द्वारा? शेर शाह के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट होगा। और कृषि के कृषकों की सहायता के लिए कृषि विभाग भी बनाया गया था, आपको पता होगा, वो किसके द्वारा? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा दीवाने कोही नामक एक कृषि विभाग बनाया गया था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो बताइए यहाँ पे चार पॉइंट से कौन सा यहाँ पे जो ऑप्शंस होगा वो गलत होगा। अकबर ने धार्मिक विचार विमर्श के लिए ग्यारह सौ, सॉरी, पंद्रह सौ पचहत्तर में फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना की स्थापना की थी और पहले इबादत खाना में मुस्लिम धर्म से संबंधित लोगों को बुलाया जाता था, बिल्कुल सही। और परंतु एक वर्ष के पश्चात इसके द्वारा सभी धर्मों के लिए खोल दिया गया था। ये पॉइंट ही गलत है। क्यों? क्योंकि एक वर्ष के पश्चात नहीं, 1578 में ये सभी के लिए खुला था, तो 1578 यानी कि तीन वर्ष के पश्चात हुआ ना, तो यहाँ पे ये पॉइंट्स हमारा गलत है, इसलिए ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि अनुवांशिकी का मानव जाति के सुधार के लिए उपयोग क्या कहलाता है? तो इसको हम लोग कहते हैं यूजेनिक्स। अक्सर आपको इंग्लिश में यही वाला वर्ड देखने को मिलता है यूजेनिक्स, लेकिन हिंदी को आप उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चाहो तो आप याद रख सकते हो, लेकिन इंग्लिश वाला ही मैं रिकमेंड करूँगा यूजेनिक्स। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि जैनिको प्रौद्योगिकी क्या है, बताइए। जैनिको प्रौद्योगिकी, तो जैनिको प्रौद्योगिकी हम कह सकते हैं कि अनुवांशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने की तकनीक होती है जैनिको प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट किस क्रमशः दलित वर्गों के लिए कितनी सीटें दी गई थी? कितने सीटें दी गई थी? क्रमशः इकहत्तर और एक सौ सैंतालीस। ठीक है, ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। नाउ और नेवर पैम्पलेट जो है वो किसने लिखा था? नाउ और नेवर पैम्पलेट किसने लिखा था? तो ये जो लिखा गया था रहमत अली के द्वारा, चौधरी रहमत अली। इसके बारे में हम डिटेल में यहाँ पे देख सकते हैं। नाउ और नेवर पैम्पलेट चौधरी रहमत अली ने लिखा था। इस पैम्पलेट के माध्यम से चौधरी रहमत अली एक अलग मुल्क यानी कि देश पाकिस्तान निर्माण करने की घोषणा करते हुए लिखा था कि अभी नहीं तो कभी नहीं। ठीक है, रहमत अली को पाकिस्तान का वास्तविक सृजनकर्ता भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था? किसने भाग लिया था? तो यहाँ पे करेक्ट होगा मौलाना मोहम्मद अली। ठीक है, मौलाना मोहम्मद अली जो थे इन्होंने भाग लिया था। नेक्स्ट प्रश्न, चुंबकीय क्षेत्र निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे तीव्र होती है? चुंबकीय क्षेत्र जो है निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे तीव्र होती है?
तो चुंबकीय क्षेत्र कह सकते हैं ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा तीव्र होती है, सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? शरीर का सुरक्षा कवच के कार्य के रूप में हम जानते हैं एपिथेलियमय ऊतक, option A will be correct answer. Next प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जनसंख्या और संसाधनों के बीच संबंध स्थापित करता है? One of the most important questions. जनसंख्या और संसाधनों के बीच संबंध स्थापित करता है कौन? तो माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, यहाँ पे ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, टेटनस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक्चुअली यहाँ पे हम बात अगर करें तो कौन सही नहीं है होना चाहिए, कौन सही नहीं है, असत्य की बात करना है, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक है, सही नहीं है। तो देखिए टेटनस जीवाणु के कारण होने वाला एक रोग है, बिल्कुल सही। मान, यह मानव में संपूर्ण शरीर को प्रभावित करता है, ये पॉइंट्स गलत है क्योंकि ये मानव के संपूर्ण भाग को नहीं, सिर्फ तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है टेटनस, और ये क्लास्ट्रीडियम टिटेनी नामक जीवाणु के कारण होता है। और लास्ट पॉइंट की टेटनस बीमारी को जो अंतिम अवस्था होता है लॉकजा के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे जो कि गलत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन कह रहे हैं कि आईपीसी की किस धारा में लोक उपद्रव की परिभाषा दी गई है? किस धारा में लोक उपद्रव की परिभाषा दी गई है? और वो धारा आपका होता है टू सिक्सटी एट, टू सिक्सटी एट यहाँ पे करेक्ट होगा। चाहो तो आप इसके बारे में डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि ये इसके अंतर्गत और भी क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा यह धारा दो सौ अड़सठ से लेकर के दो सौ चौरानवे क तक दी गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो इसको हम लोग भावर के नाम से जानते हैं, डी यहाँ पे करेक्ट होगा। तो 50 क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट किया। आई होप कि आपने काफ़ी अच्छी स्कोरिंग कर ली होगी। नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आउट ऑफ 50 से आपकी स्कोरिंग क्या रही, वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं। और साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगी तो आपको पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, साथ ही साथ कमेंट्स जरूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए कि नंदा देवी चोटी निम्नलिखित में से किसका भाग है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.